Hello everyone, students, अभी तक आपने पढ़ा the sentence, sentence क्या होगा है, sentence is a group of words which convey a complete message, which make a complete sense, यानि sentence कुण शब्दों के संभूखों गयते हैं, जिनका कोई meaning निए अथनी, हम आज पढ़ेंगे sentence के parts, parts और भी sentence, किसी भी sentence के two parts होते हैं, कितने parts होते हैं, two, first, subject, और second, predicate, आप जो छोटे बच्चे होते हैं, उनको separate comment रही हैं आदा, कि कौन सा इस sentence कन अफ़ा priority हैं, और कौन सा ब्रे करने होते हैं, बहुत अशान तेलेकर, अगर आपको किसी सेंथे निदी आजै तो बहुत अच्चा निदी में ये जिखो, कि किसके बारे में कहा गया है, जिसके बारे में कहा गया हो, उसको कहेंगे subject, जिसके बारे में भी क कहा गया है उसको कहेंगे subject और उसके बारे में क्या कहा गया है उसको कहेंगे अगर आपको sentence के नहीं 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 तो भी कोई प्रब्लम नहीं नहीं तो भी कोई प्रब्लम नहीं कि sentence में नाम क्या है अजय कहा है डिटर्बीनर्स कहा है कोई चिंदा आपको क्या करनाई students एक बार याद रही है कि आपको helping words याद करोगे helping words अगर आपको helping words याद हो जाती है तो आप subject और predicate को बहुत असानी से separate करोगे देखिए फर्स्टों होती है किसी sentence में फर्स्टों आपको है ठीक है और अगर बीचित होगा तो इसमें पीछ आपको यह होती है अगर आपको helping words पहजान आप जाए तो बहुत सिंपल सा तरीका है subject और प्रेड़केट को किन से पहले वाले जितने भी words हैं किन से पहले helping words के पहले वाले जितने words होंगे वह होगे subject और helping words के बार भी जितने words होंगे प्रेड़के एक बार example में आपको दिखाती हूं दिहान से देखिएगा देखो he place इसमें देखो यह first moment है अभी मैंने बोला helping words से पहले वाले जितने अक्षर है जितने शबने वह है subject यह first moment है तो ही क्या हुआ subject अगर second form आ जाती है यह देखो second form आ जाती है यह देखो second form आ जाती है यह यह second form से पहले क्या है she यह subject है और यह predicate हो गया है ना इसी बस आपको यह helping verb लाट करते हूं अब यह देखें इसमें देखें helping verb second sentence में helping verb नहीं पर है that helping verb नहीं है blue भी नहीं है I do भी नहीं है गौशी नहीं है देखो यह अर्स आम हाँ मैंने बोला है na helping word इस आम हाँ इस sentence में subject क्या हुआ that you I work यह पूरा क्या हुआ subject is a doesn't इसके बाद helping verb के बाद वाला क्या हो जाएगा predication is a doesn't यह हो गया predicate अब थेर देखें मैंने बोला ना those words यह नहीं को क्रियर दिखा नहीं sentence में आपको कोहीं भी I am was both has ever तो उससे पहले बादे को subject अब इसमें लेखें helping work माइँ नज़ारा है the whole world was ready यह यह अभी गट वोत जो है helping word तो the whole world यह क्या हुआ साया और वोस्पेंट क्या हो गया प्रेडिकेट क्लियर हो गया है ना होगत इसी कई पार फर्स्ट और सेक्ड फॉम वाले संद्रेंसेंज पे अगर नेडिव है तो डूर्डज नौर्ड डिगंट रजाता है कि अगर आपको नेडिव संद्रेंस होगा तो क्या मिलेगा दिखाई देता है तो उससे पहले वाला संद्रेंट अब देखो क्या है दूनों तो क्या डिटन्ट होगा अगर आप नेडिवी संद्रेंस नहीं आना दूर्स के साथ वोग्रगारतों से पहले वाला नक्षर क्या हो जाए गरिया है अगरिया है और यहां से यास वाला क्या हो जाएगा प्रेडिकेश ना और लास्ट देखोगे भी सब्सक्राइब होते हैं सब्सक्राइब क्या हो अब भी क्या हुआ है सब्सक्राइब और इसके बाहर बढ़े सारे यह पूरी लेंग क्या हो जाएगी तो आपको अब सिर्फ और सिर्फ आपको एवल हेल्पी उपर पहचांदी है फर्स्ट ओम, सेटिंड ओम, या कि बुफ दस्ट डिल्ट इन देखिसा आपको अब बढ़े लिए यह सारे आपको किसी की लिएंगे कहीं भी लिखीजी तो उससे तहरे जो होगी वो क्या है सब्जेक्ट और बाजाली लाई बन जाएगी प्रेडिक्ट आपको मैं दूदी इसके बारे में बताया हमेने नेहा तो नेहा दिया हुई सब्जेक्ट इसके बारे में बताया नेहा नेहा के तो की सब्जेक्ट नेहा क्या है नेहा नाच रहनी लिए उसके बारे में जो पता दिया आपको बजाएगा प्रेडिक्ट अब इंग्लिश में ही एक लाइन में तुम नेहा Мानो मैंने मौर्ण दिया नेहा डांस नेहा先 कि नेहा डांस कि बारे बता रहना तो अ में इनक सब्चे-चेट दांस कि अरभ दांस कि यह है यह बहुत उसकर ऊसान ट्रीका हो two बार अगर इंधिया जाती है byल स्टेंपस कि तो बहुत अच्छा है जिसके बारे में कहा जाए subject और उसके बारे में क्या कहा जाए subject अगर आपको इंदी नहीं आती तो just to help you learn करने हैं उससे पहले की line subject और उसके बार the sentence आपके सुझे और उसके बारे में क्या जाए subject और उसके बारे में क्या जाए subject